हेलो फ्रेंड, नमस्कार, welcome to our channel golden share market academy. मैं हूं anil maurya। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं mutual fund के बारे में। तो mutual fund में अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो क्या-क्या चीज़ें जो है पता होना चाहिए, सो क्या-क्या चीज़ें आपको देखना चाहिए वो हम देखेंगे। तो वीडियो में एंड तक बने रहना, वीडियो को एंड तक देखना। तो चलिए चलते हैं, समझते हैं। यहाँ पर मैंने देखो Angel One का Demat account लॉगिन कर लिया है अपने लैपटॉप पे। तो Angel One का Demat account अगर आपका नहीं है तो मैंने लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जाके अपना डीमैट ओपन कर सकते हैं और mutual fund में इन्वेस्ट कर सकते हैं या फिर जो है स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखो, जैसे ही मैंने अपना डीमैट लॉगिन किया, क्योंकि मेरा डीमैट ऑलरेडी है और मैंने यहाँ पे आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लिया, उसको देखो होम पेज पे आ गया। होम पेज पे आने के बाद यहाँ पे देखोगे तो आपको mutual fund दिखेगा, राइट। बाकी जो है आईपीओ और गोल्ड बॉन्ड्स के बारे में भी मैं आपको अलग वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल इसमें हम mutual fund के बारे में समझते हैं। अब देखो मैं यहाँ mutual fund पे क्लिक कर देता हूँ तो एक नया पेज खुल जाता है और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कुछ मैंने भी इन mutual fund में इन्वेस्ट किया हुआ है, जैसे कि 54,997 यानी कि 55,000 इन्वेस्ट किया है, अभी 6-7 महीने हो गए और उसमें मुझे 26% का रिटर्न है, यानी 14,500, टोटल वैल्यू 69,500 का हो चुका है, राइट। तो चलिए फिलहाल तो जो है देखते हैं कि आप कैसे mutual fund को जो है निकालोगे या क्या क्या कैटेगरीज होती है। तो यहाँ पे देखो एक्सप्लोर mutual fund करके ऑप्शन दिया है। तो यहाँ पे देखो ये एक फिल्टर का ऑप्शन दिया है, यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा। अब देखो कितने तरीके से आप mutual fund को जो है देखना चाहिए, एनालिसिस करना चाहिए। पहले तो देखो यहाँ असेट क्लास, यानी कि कौन सी क्लास का आप mutual fund लेना चाहते हो, जैसे कि डेब्ट फंड लेना चाहते हो या इक्विटी फंड लेना चाहते हो या हाइब्रिड फंड लेना चाहते हो या सॉल्यूशन ओरिएंटेड फंड या अदर्स। यानी डेब्ट फंड में क्या होता है, यानी कि देखो बहुत सारे डेब्ट फंड होते हैं। डेब्ट यानी कि कर्जा, जो कंपनियां जो है आ, कर्जे के रूप में पैसे लेती है, तो जैसे कि बैंकिंग है, PSU fund, corporate bond fund, credit risk fund, dynamic bond, तो अलग अलग टाइप के ये डेब्ट फंड होते हैं। तो आप डेब्ट फंड में क्या होता है कि रिस्क कम होता है, रिस्क कम मतलब लगभग रिस्क नहीं होता है और आपको प्रॉफिट भी यहाँ पे फिक्स दिया जाता है। तो यानी कि लो रिस्क और लो प्रॉफिट वाला जो फंड होता है उसे डेब्ट फंड कहते हैं। इक्विटी फंड यानी जहाँ पे नॉर्मली रिस्क ज़्यादा होता है और प्रॉफिट भी जाता है ज़्यादा होता है, यानी कि ज़्यादातर कम शेयर्स में इन्वेस्ट किए जाएंगे ये पैसे। तो यहाँ पे इक्विटी फंड में आप देख कर सकते हैं। हाइब्रिड फंड यानी थोड़ा मिक्स रहेगा, डेब्ट और इक्विटी का मिक्स रहेगा, तो इसमें थोड़ा सा रिस्क कम हो जाता है और प्रॉफिट भी थोड़ा कम हो जाता है। सॉल्यूशन ओरिएंटेड फंड यानी कि जैसे कि चिल्ड्रेंस फंड या रिटायरमेंट फंड, जैसे अगर आप चाहते हो बच्चे के एजुकेशन, मैरिज के लिए प्लान करने का, रिटायरमेंट में प्लान, अपने रिटायरमेंट का प्लान करने का, तो सॉल्यूशन ओरिएंटेड फंड में कर सकते हैं। या बहुत सारे अदर्स फंड रहते हैं, राइट, ईटीएफ वगैरह उस तरीके के, तो यहाँ पे भी कर सकते हैं। तो ये हो गया एक पहला असेट क्लास के हिसाब से फंड को सेलेक्ट करना। दूसरा एएमसी, यानी कि जो असेट मैनेजमेंट कंपनियां हैं, जैसे कि Axis mutual fund, H D F C mutual fund, I C I C Prudential, Quant, S B I, तो ये सब क्या है, ये सब ए एम सी है। तो आप ए एम सी जो टॉप की ए एम सी है उनके फंड्स ले सकते हो। जैसे ये पॉपुलर करके आप देखो दिया Axis, H D F C, I C I C I, Quant, S B I का। बाकी यहाँ पे ऑल सभी जितने भी ए एम सीज हैं उन सभी का फंड दिया है। तो आप चाहो तो ए एम सी वाइज इन्वेस्ट कर सकते हो। फिर फंड साइज, आप चाहो तो फंड साइज के हिसाब से, यानी कि कौन से Mutual Fund का कितना फंड साइज है, टोटल पैसा कितना Mutual Fund को आया है, तो फंड साइज के हिसाब से आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो, राइट। तो फिलहाल फंड साइज वाला मैट यहाँ पे इसको हम जाने देंगे, हमारे लिए इंपॉर्टेंट ए एम सी असेट क्लास। उसके बाद थ्री ईयर रिटर्न, अगर आप चाहते हो कि यार थ्री इयर्स में कौन सा Mutual Fund ने ज़्यादा रिटर्न दिया है मैं उसी में इन्वेस्ट करूंगा, तो यहाँ से आप चेक कर सकते हो। फिर रिस्क जो है, अगर आप चाहते हो लो रिस्क लेना तो आप ये लो रिस्क वाला सेलेक्ट कर लो। मॉडरेट रिस्क थोड़ा ज़्यादा, मॉडरेट यानी उससे थोड़ा ज़्यादा, यहाँ पे मॉडरेट हाई थोड़ा और ज़्यादा, थोड़ा हाई और ज़्यादा, वेरी हाई और ज़्यादा। तो रिस्क के हिसाब से आप Mutual Fund सेलेक्ट कर सकते हो। इन्वेस्टमेंट टाइप एसआईपी करना चाहते हो या, या वन टाइम करना चाहते हो, उस हिसाब से आप सेलेक्ट कर सकते हो। फंड टाइप जो है, आप जो डिविडेंड वाला फंड चाहते हो, देखो जो Mutual Fund होता है दो तरीके का होता है, एक डिविडेंड फंड होता है, ग्रोथ फंड होता है। डिविडेंड फंड क्या होता है कि आपको हर साल जो है कंपनी जो भी प्रॉफिट बनाएगी उसमें से डिविडेंड, उस डिविडेंड आपको दे देगी। जैसे आपको कंपनी प्रॉफिट का हिस्सा हर, हर साल शेयर करती है, वैसे यहाँ पे Mutual Fund कंपनी आपको डिविडेंड देगा। ग्रोथ यानी कि आपको हर साल पैसा नहीं मिलेगा, और उसी पैसे को और मार्केट में वापस से इन्वेस्ट किया जाएगा, तो वहाँ पे आपको ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। तो मेरे हिसाब से ग्रोथ फंड में जो है प्रेफर करना चाहिए डिविडेंड की बजाय, क्योंकि आपको वन टाइम अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा। उसके बाद एक्सपेंस रेशियो के हिसाब से आप चाहते हो कि कम एक्सपेंस रेशियो वाला मैं इन्वेस्ट करूँ ज़्यादा, उस हिसाब से आप ले सकते हो। मिनिमम एसआईपी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे आप चाहते हो जीरो से सौ रुपये, एक सौ एक से पाँच सौ, पाँच सौ एक से एक हज़ार, एक हज़ार प्लस, तो आप उस हिसाब से यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। और मिनिमम वन टाइम इन्वेस्टमेंट, अगर वन टाइम इन्वेस्टमेंट करने चाहते हो और उसमें ये चाहते हो भाई मुझे पाँच सौ से एक हज़ार वाला फंड दे दो, तो ये सेलेक्ट कर लो और वहाँ से पाँच सौ से एक हज़ार वाला फंड यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा। तो इस तरीके से जो आप चाहते हो यहाँ पे आप फिल्टर लगा लो, उस हिसाब से फंड आपको आपके सामने यहाँ आ जाएगा और उनमें आप फिर जो है इन्वेस्ट कर सकते हो। इस तरह जाके यहाँ पे आप देख सकते हो एस I P one time दिया हुआ है और आप यहाँ से जाके इन्वेस्ट आप कर सकते हो। तो ये रहा जो है Mutual Fund के बारे में जानकारी। और भी जानकारी मैं अलग-अलग वीडियो में आपको दूंगा Mutual Fund के में के बारे में, तो बने रहिए हमारे चैनल पर। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए ताकि और लोगों को भी Mutual Fund के बारे में जानकारी मिल सके। तो अपना डीमेट खोल लीजिए Angel One में और स्टार्ट करिए Mutual Fund में invest. Thank you so much, bye bye, मिलते हैं हम इसी तरह से अगले वीडियो।